कि आखरी लेक्षर इस चेप्टर का हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं उसके बारे में लोग डिस्कस करेंगे हम लोग आज बात करने हैं कोफिशेंट ऑफ वेडियेशन वन अफ तो मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक हमने अभी तक बात की थी इस चेप्टर के अगर याद हो तो रेंज हमने किया हो था फिर अबने देखा हो था per फिर आमने देखा में डिवेशन और फिर इमने देखा अज मलोग बात करें एक इंपोर्टन्ट टॉपिक के बारे में जो है कोफिशेंट वेडियेशन अगर कोई भी दो चीज़ों को कंपार कर analysis तो हमें क्या चीए सीवीच है सीवीचे なので जिसने हम छोफ जो जोट कोफिशिंट अगर सीवीद जितना कम तर डिटा रिलाइबल उतना डिटा six बड़ा उतना वह रिलाइबल नहीं है यह क्वेस्टन के जाना वो रिलाइबल है या नहीं वैसा ही ज्यादा दर पूछेंगे सीवी का मतलब यहां पर मैं लिख रहा हूं सीवी इसी ओल्टू को इफिस्यंट ओफ जिसका फॉर्मिला होता है एस अपॉन एक्स बार इंटू और जो चीज़ आप इंटू हंड्रेड कर दो उसका अंसर हमेशा परसेंटिज में आएगा उसका अंसर हमेशा किसमें आएगा परसेंटिज में लॉजिक बैठा तो आपको सीवी फाइंड करना है सीवी के लिए लेश दूसरा के आना चाहिए अगर यह डोजी से आपको आती है तब जाकि आप समकर सकते हो वरना समकर सकते हैं नहीं हों कि एस इस पॉन एक्वार इंटू हंड़ेस ऐस धॉसरा आना चाहिए एक्स बार फैंड कर लेस पर्संटेज इस मूर रिलाइबल तो याद रखना लेस इस मूर कम वाली चीज हमाई लिए अथी है अब हम पास कोफिसेंट और वेरेशन के दम लोग सारी बाते करेंगे चल जाते हैं हम लोग यहां पे एक्साइज 4.5 इसके बारे में यह हमारा डेटा है यह सेर प्राइज सबसे ज्यादा है वह बताओ तो हम लोग सीवी फाइंड करेंगे जिसका आंसर ज्यादा होगा वह मोर वेरेशन वाला है जिसका अंसर कम आ रहा है वह कम वेरेशन वाला है अब इंडियुजली यहां पे आपको दोट रदी हो है सेर ए और से बी अगर ध्यान से देखो सुन पहले हुआ पहले हृऊ था यह वाल यह वाला पार्ट रहन थो थो यहां पर करो ओ करो टी से होगा एस का मतलब है सिग्मा एक्साइ स्क्वेयर अप ऑन एन माइनस सिग्मा एक्साइब आप On End the whole square यह हमने लास्ट आप लिखे थी मुझे सब का स्क्वेयर करना है अब ये वाली मैथपर पर मैंने एक method के अंदर एक और formula लिख्वाई थी अगर आप लोग को याद हो तो मैंने एक method लिख्वाई थी जहां पर s की method जो थी s is equal to sigma x i minus x bar the whole square upon n यहां पर यह वाली formula से कर रहा हूं कैसे पता जला सर यह वाली क्यों कि हम लोग x bar रूनते हैं x bar is equal to sigma x i upon n टोटल कितना रहा है 3 2 1 0 3 2 1 0 divided by एक दो तीन चार पांच छे साथ नो दस तो मेरा x bar point में आ रहा नहीं है अगर मेरा x bar point में नहीं आ रहा है तो मैं यह वाली formula यूज़ कर सकता हूं तो मैं यह वाली formula यूज़ कर सब्सक्राइब मुझे क्या करना है 321 माइनस 321 का स्क्वेर करना है तो जीरो का स्क्वेर 322 माइनस 321 वन का स्क्वेर 325 माइनस 321 लेखो ना मेरे साथ अब मैं यह डेटा के अंदर डाल देता हूं एस वाली फॉर्मिला एस इस इकल टू रूट के अंदर इन सब का टूडल करम कितना रहा है सेवन जीरो तो सेवन टी डिवाइड़ बाइंड टैन सेवन रूट सेवन करो टू पॉइंट सिक्स पोर फाइब अब मेरे बास दोनों चीज़ें आ गई तो क्या मैं इसमें रख सकता हूं एकस बार की वैल्यू है थ्री ट्वेंटी वन इंटू अंडर कितना रहे है जिरो पॉइंट एट परसंट यह कंपनी एक आओ यह कंपनी कौन सा हुआ अब मुझे जीए फॉर कंपनी बी कंपनी बी के लिए सबसे अले इसका टूडल भोलो कितना रहे है तो एकस बार मेरा जो होगा एकस बार इस इकल टू सिग्मा एकस आए अपॉन एंड वह है फोटीन अंड्रेट डिवाइड बाई टैन वन फॉर्टी एस इस इकल डू क्योंकि यह रूट यहां पर सिग्मा एकस आए माइनस एकस बार होल स्क्वेर अपॉन ले सकता हूं माइनस में पर स्क्वेर करो तो प्लस ही आएगा अंड्रेट मलब सिक्ष्टीन आ रहा है ना फोर ही आ रहा है पूर दन अब इन सबका टूडल करो फटाफर से फाइवन जीरो जब यह फाइवन जीरो आ गया फाइवन जीरो अपॉन टैन तो 51 देपवर एस इस एकल सकते हो सीवी इस एकल तो एस अपॉन एक बार इन 200 विच इए इकल तो अब आपके दोनों पर सीवी एक का है पॉइंट 83 और दूसरा है 5.1 आपको यह पूछा है विच इस मोर वेडियेशन किसमें ज्यादा दिखाए दे रहें 5.1 थस अमनी भी है वोर वेडियेशन अमनी भी हैस मोर वेडियेशन को डाउट है यहां तक लेख लो चलो अप्रिवन आप सबके लिए एक मिगा अनॉंस्मेंट हम लोगों ने आपकी स्टडी का जो सफर है वो और एंगेजिंग हो और एफेक्टिव हो उसके लिए एक प्रोड़ साथ एकाउंट्स और स्टेट के घर बैठे सौल कर सकते क्योंकि हमने बुक डिजाइन किये कुछ इस तरीके से जहां पे क्वेस्टन से और उसके नीचे एक स्पेस दी गई है जो हम यहां पे क्वेस्टन सौल करेंगे वहां पे कर सकते और साथ-साथ में प्रैक्टिस सम्स Economics और Business Administration जिसे हम लोग उसी इमके नाम से भी जानते हैं हम लोगों ने Notes कुछ इस हसाब से बनाई हैं जहां पर MCQs, One-liners, Two-Marker, Three-Marker, Five-Marker, S पर Board Pattern जिस हसाब से बोड का pattern है उस हिसाब से फॉलो किया और काफी जगा पे काफी chapters में मैंने Summary Notes भी रखी है जिस वज़े से ह कि आप लोगों के लिए और ज्यादा अच्छा हो जाएगा क्योंकि टेश्बुक में काफी बारेस होता है यह डिफिकल्ट हो जा रहा है या कुछ हो जा रहा है तो उसके लिए हम लोगों ने कुछ इस हसाब से किया है और काफी chapters में मैंने Summary भी दी है कि आप यह Summary साथ साथ में और वो नोट को भी फॉलो करेंगे तो आपके लिए और आसान हो जाएगा तो बच्चो अगर आपको यह नोट पर्चेस करनी है so you don't have to worry link मैंने already description में दे दी है आपको यहाँ पे screen पे भी दीखती होगी कि पही आप लोगों को अगर यह नोट हमारी जो account strategy को यह mean for subjects की जो अगर नोट से वो अगर आपको चाहिए तो it would cost only rupees 4100 don't worry delivery charges है वो हम लोग बैर करेंगे आपके लिए तो इतना तो हम लोग कर ही सकते है ठीके तो यहाँ पे जितनी भी सारी चीज़ा है यह हमारे mean for subjects की नोट वो आप लोगों को सिर्फ 4100 में मिलने वाली है YouTube प सब्सक्राइब कर सकते हो तो बस हमारे YouTube वीडियो के साथ यह बुक्स के साथ आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी एक लिवल उपर और वही चीज़ चाहिए हम लोगों को जहां पर मांक्स अच्छी देके से score अपर पाए तो happy learning मिलते हैं हम लोग बाद में बबाद में बबाइ हमाई cv की फॉर्मिला कि है cv is equal to sd upon x bar into 100 तो पहले कंपनी एका find कर लेते हैं फिर हम लोग किसका find कर लेते कंपनी बीका कर सकते हो आप लोग अपने आप sd upon x bar into 100 करके अब इसके अंदर यह लिखा हुआ है कि आपको दोनों का खाली cv find करके बताना है तो कर सकते हो अपना आप लोग अपने आप कलो चलो फटाबर से लिखा एक आया 5 परसें धिका कितना फोर परसेंट चलो ठीक है तो यहां पे का मिल गें दूसरे का मिल गाया है काम खथम चलो नेक्स पर जादाते जिए इआने आपे दियाने आपको दोगोवी इसन और चुछ सीरीज ऑफ टू सिषांटीकल सभ्सक्राइदेट Śूरे psychology फिट्राइट सअ्ट यहां पर कितना है अपको में सिलीज one का निकाल के दे क्लिर देन सीडिवन ऐस अपन एक्स बार इंटु हंट्रेट एस की सीवी की वेल्वी थर्टी एस हम्हें पता है 15 तौब यहां पर ले ले लेते हैं हम्हें पता नहीं है इंटु हंड्रेट अब यहां पर थर्टी 20 is equal to 1500 divided by x bar बोल सकता हूँ ? x bar को इस सेर्स लेके चला जा तो 15 divided by 30 बोल सकता हूं करो x x barmem does equal to 50 हो गया है यहां तक किसीinta कई डाऊट है पक्का तो आपने एक का अगर find कर लिए दूसरा भी कर सकते हो अपने डन तो वो दूसरा आपने आपका नहीं पहले एक वाला लिख लो नोट्स के अंदर फिर दूसरा वाला कर ले ना ऐसे अपन एक्स बार एंटु हंड्रेट यह 25 ऐसे है हमारे पास नो एक्स बार पता नहीं है तो एक्स बार यहाँ पे ले लेते हैं 9 डिवाइड़ेट बैट वें ज्यादा दर समझोंगे वह सीवी बेज होंगे तो उसको थोड़ा बहुत ध्यान से कर ले ना चल फिर उसके बाद आगे जाए यह आता है कंबाइंट स्टांडर्ड डिवेशन आप सबके महां पर यह फॉर्मिला दिखा रहे हैं यह कंबाइंट स्टांडर्ड डिवेशन क स्टांडर्ड डिवेशन क्या कि दे एंफन तो रखी रहें पर एसेड़ी एंटर स्कॉर प्लस डिवन स्कॉरल फेर दो स्कॉर्र दिवाइद पर यह तो और नीचे वाला पार्ट सभा माइनस एकस बार से शम करते तो ज्याधा समझ में आएगा इसका लंबा चोड़ा सम आपको डिटेलिंग में ज्यादा पूछेंगे यहां पे तो सारी चीज़े देख के रखेंगे तो उस हिसाफ सा नमबर अब स्टूडेंट अगर कम्पनी एक ही बात करो कमनी एक हम लोग ग्रूप वन ले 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 ते इसका नाम है ग्रूप टू जिसका नाम क्या है ग्रूप तू उसका एंवन देखो यहां पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने दीर सिक्स्टी एंडो सिक्स्टी मीन मांक्स जो है एक्स बार टू वह है 48 और स्टांडर्ड डेविएसन जो है वह है 12 अब सब्सक्राइब मुझे डूढ़ना पड़ेगा एक्सबार सी एक्सबार सी की फॉर्मला इसलिए मैं पता है चैप्टर मंबर त्री में बोल बोल के ठक गया था कि सब्सक्राइब प्लस एंटू एक्स बार टू अब हमारा एंट वन जो है वो है 50 एक्स बार वन है वो है 60 एंटू जो है एक्स बार एक्स बार सी की वैल्यू फाइनल आंसर बता दो मुझे 53.53.45 एक्स बार सी मिल गया अब मुझे फाइंड करना है डीवन डीवन इस इक्स बार वन माइनस एक्स बार वन जो है एक्स बार सी एक्स बार टू एक्स बार सी एक्स बार टू जो है वो मेरा 48 तो 48 माइनस 53.45 और मुझे डीवन और डीटू नहीं चाहिए मुझे डीवन स्क्वेर चाहिए और इसका स्क्वेर 6.55 एंटो 6.55 चैल्गुलेटर करते रहे ना 42.90 ओके मुझे चाहिए डीटू का स्क्वेर कितना 70 चल अब मुझे साथ साथ मैं एस वन नहीं चीए मुझे एस वन का स्क्वेर जो होता है वह हंड्रेड आगे और एस टू का स्क्वेर जो होता है वह 144 अब मैं फॉर्मिला हूं स्टांडर्ट डेवीएसं ग्रूप का एंन्वन इन्टू एस स्क्वेर प्लस डीवन स्क्वेर प्लस बिटू स्क्वेर अपॉन एनुल प्लस एंटू अब यहां पर सारे डेटा की गेम डालनी है च्फिव्टी एंटू एस वन श्क्वेर जो था हमारा अंड्रेड प्लस D1 स्क्वेर जो था वो था 42.90 प्लस N2, N2 कितना था हमारा? 60 और यहाँ पे S2 स्क्वेर कितना था? 144 D2 स्क्वेर कितना था? 29.70 डिवाइड बाई N1 प्लस N2 110 अब पहले ने कैलकुलेटर में यह करो 100 प्लस 42.90 करो हाँ, N2 50 करो 7145, अब पहले 144 प्लस 29.70 करो हाँ, N2 कर दो 60 104 डबल डिवाइड बाई 110 अब आप लोग क्या करोगे? पहले उपर दो वाले को प्लस करो हाँ, कर दिया डिवाइड बाई 110 करो, 110 करो कर दिया, ओके डिवाइड करने के बाद इकवल डू दबाया न, कि नहीं दबाया? अब रूट दबाऊ तो, SC का अंसर आ गया, 12.63, पूर, 64 कर जो चलाओ, यह स्टांडर कंबाइड स्टांडर का अंसर आ गया, क्लियर है, मैनत किस पे, एक्स बार सी पे, यह देखो, पूरा 11 स्टांडर के अंदर है न, स्टेटेश्टिक्स के अंदर बेजे की ज्यादा कैल्कुलेशन, अगर आ आपने कैल्कुलेशन के अंदर गल्दी कर लिए, कि इदर भी, बड़ा आलस करती है, कि मैं तो स्टेप गाप्थी मार मार के करता हूं, जो कई बच्चों की आदत हो दे, स्टेप गाप्थी मारते, वो क्या करते, फटा पर फटा पर, फटा पर, मत करना, दूसरे चीस, ज् सिल्ली मिश्चक पर रोना आसान है, सिल्ली मिश्चक से बचना ही मुस्किल है, वो तो जाएगी ना गल्दी या, पर आप लोग कैल्कुलेटर देने के बाद सब्सक्राइब बहुत मानता हो जाए तो कभी भी ऐसी गलती करनी नहीं है कैलकुलेटर पर उंगल्या बहुत फटाफट चलनी चाहिए और सारी चीज़े बराबर होनी चाहिए सेम स्म यहां छाहिए रखा हुए टन है एकस बार उन देकर रखा हो या कुग का मतलब होता है स्क्वैर बेरका मतलब क्या होता है स्क्वैर तो s square 1 जो है वो है 16 मलब standard deviation नहीं दिया लोग ने square करके दिया आगे वाले sum में हमें square करना पड़ा था यहाँ पे sum के अंदर square करके दिया वह बाजू में देख लेता है n2 वो है 40 x bar 2 जो है वो है 20 s2 square जो है वो है 20 सबसे पहले तो हमारा x bar c n1 x bar 1 plus n2 x bar 2 upon n1 plus n2 भाई फटाफट से help करो मुझे 10 into 25 plus 40 into 20 divided by 10 into 10 plus 40 250 plus 800 divided by 15 21 x bar c मिल गया चलो point में नहीं है तो हमारा काम थोड़ा और भी आसान हो गया अब हमें find करना है d1 d1 is equal to x bar 1 minus x bar c x bar 1 कितना है हमारा x bar 1 है 25 25 minus 21 वो आ गया 4 हमें चाहिए d1 square तो वो गया 16 अगर बरोसान हो माइनस का square प्लस में आता है तो calculator कर लेना चलो अब मेरे पास सारे आ चुगे स्की स्टांडर डिवेस्ट कंपाइं सारे फॉर्मिला एंड 1 एंटू s1 square प्लस डीवन स्क्राइब प्लस एंड टू s2 square प्लस डीटू square अपॉन एंड 1 प्लस एंड तो यह हमारा N1 है 10, S1 square जो है 16, D1 square जो है 16 प्लस N2 जो है 30, S2 square जो है 25 और D2 square जो है वो है 1 अपॉन 10 प्लस 40 पूरा सम क्यलकुलेटर के अंदर हो सकता है 16 प्लस 16 32 इंट तेन 320 50 25 प्लस 126 26 into 40 divided by 50 अब मुझे रूट बूट्स के साथ बता हूं इस फाइव फाइव फॉर्मिला याद रखने में फॉर्मिला बहुत अच्छी तरीखा में बताता हूं जितनी बार अच्छी तरीखे से अपने आप करोगे ना पूटिंग फॉर्मिला तो अगर मालो यह कंबाइंड चांडर डिवेशन के पांस समान्द आपने पांस बार फॉर्मिला लिए तो दिमाग में दीरे दीरे बैठ जाएगा पर खुद करने और उसी दिन कर लेना तो दिक्कत आए दोटेवां दोटेगी ने चलो मैं टांव लिखने के लिए लिए फटा फरस्सक्त करें कि एवं कर दो दो लिए